पीडी पाइस इंटर कोली एक्सरसाइज 9.1 का कोस्चन नमबर 7 अबिटा ये लिखा हुआ है मिनार के आधार से देखो एक मिनार है ये के अधार है इसने काया इसके आधार से 4 मिटर यहां पर रही इसाधार से 9 मिटर जाल से आता कि इन नगया मिटर ठीड तुर फीड़े कोड़ ऊंगया और दुरुम आधार मिनार के सिकर के उन्यान कोर पुरख कोड़ है देखो उसने काया मिनार के सिक रक तो ये कोण हो गया और एक और ऑफ ए वाला हो गया ऐगा उसने का ये जो कौण है ये पूरा कौण हूत है छो के कोण कॉन शता है जिड्का homeless होता है अब जैसे है मैंने 20 मान गया तो यह कितना विदाएगा तो हिसलिख करो कि मिनार की उचाई 6 मिटर है, देखो सीध करना है, तो माल लिए है कि उचाई H है, ठीक है, मालना, A, B, A मिनार है, जिसकी उचाई H मिटर है, देखो, दो तिरबुज है, एक A, B, C, और एक A, B, D, पहले कौन से तिरबुज में ले लेंगे, तिरबुज A, B, C में, देखो, लंब हो गया, H, आधार हो गया, 4, लंब बटे आधार बराबर 10 ठीटा, H, बटे 4, बराबर 10 ठीटा, या H का मान कितना जाएगा ऐसे, 4, 10 ठीटा, समीकरण, फर्स्ट, अब देखो, ऐसे भी बताया, कौन से तिरबुज है, A, B, D, दूसरी कौन से तिरबुज है, तिरबुज A, B, D है, लंब तो गया, H, अब देखो, A, B, D, तो आधार कौन सा हो गया, इसका, B, D, और B, D कितने मिटर है, 9 ठीटा, लंब बटे आधार बराबर 10, क्या कौन बनावाए रखना, 90 माइनस ठीटा, H बटे 9 बराबर 90 माइनस ठीटा किसके हो जाएगा, कोट ठीटा, या H बराबर आगया, 9 कोट ठीटा, समीकरण, सेट, देखो, इसमें भी H काई माणना, उरिसमें भी, तो क्या करेंगे, समीकरण, 1st, 2nd की गुणा करने पर, 1st, 2nd से, LHS की गुणा LHS में करेंगे, H गुणा H, RHS की RHS में, 4, 10 ठीटा गुणा 9 कोट ठीटा, H गुणा H किसके आगया, H स्कूर, बराबर, अब देखो, यहाँ पर 4, 10 ठीटा लिखा हुआ है, 4, 10 ठीटा, क्या लिखेंगे, 1 बटे, कोट ठीटा, गुणा 9, 8 ठीटा, कोट ठीटा से, 8 ठीटा गड़ गया, H स्कूर बराबर, 4, 36, यह H बराबर, कितना आगया है, 6, 36 का अब देखेंच होता है, इसलिए, मिनार की उचाहिए, बराबर, 6 मिता,